हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके इस खूबसूरत चैनल पर जिसका नाम है Vipin Singh Physics। तो आज class 12 का एक छोटा सा टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं जो कि बच्चे बार बार पूछ रहे होते हैं या बार बार आप सर्च कर रहे होते हैं जिस टॉपिक को। तो टॉपिक का नाम है वान-डी ग्राफ। ये चैप्टर टू में आता है, सेकंड चैप्टर जो होता है आपके भौतिक विज्ञान का, जो कि स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता, अगर एनसीईआरटी के हिसाब से मैं नाम लूँ इस चैप्टर का तो ये चैप्टर आता है, इस चैप्टर मतलब चैप्टर के अंदर ये छोटा सा टॉपिक आता है वान-डी ग्राफ। तो एक तरह का जनित्र मतलब जनरेटर, एक तरह का वान-डी ग्राफ। वांडी एक साइंटिस्ट का नाम है, वान-डी ग्राफ साइंटिस्ट का नाम है जिन्होंने एक जनरेटर बनाया था। और ये क्या है इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। ये अगर चैप्टर की बात करें तो आपके फिजिक्स का जो सेकंड चैप्टर है ना, सेकंड चैप्टर के अंदर आता है ये टॉपिक, ठीक है, लास्ट टॉपिक होता है आपके दूसरे चैप्टर का। वान-डी ग्राफ जनरेटर के बारे में बात करते हैं। वान-डी ग्राफ जनरेटर जो है professor R J van de Graaff, इनका नाम ही है आर जे वान-डी ग्राफ, इतना बड़ा नाम इनका, ठीक है। इन्होंने 1931 में एसी विद्युत उत्पादक मशीन का, एसी मतलब ऐसी, एसी नहीं ऐसी, ठीक है, निर्माण किया जिससे उच्च विभवांतर, विभवांतर मतलब वोल्टेज डिफरेंस एक तरह का, ठीक है, लगभग जिसको आप बोल सकते हैं 10 लाख वोल्ट या उससे भी अधिक उत्पन्न किया जा सकता है। तो कुल मिला के वोल्टेज को, ठीक है, उत्पन्न करने का एक साधन है ये, एक जनरेटर इसको बोलते हैं, ठीक है। वांडी वान-डी ग्राफ ने इसको नाम दिया वान-डी ग्राफ जनरेटर, ठीक है। 1931 में बनाया था, तो काफ़ी पहले बनाया था, राइट, लगभग 100 साल होने वाले हैं, अगर 10 साल निकाल दें तो 2031 में हो जाएंगे 100 साल, ठीक है। वान-डी ग्राफ जनरेटर का सिद्धांत अगर मैं बात करूं, क्या पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, जितना पूछा जाएगा एग्जाम में उतना पूरा लिखा है इसमें। वान-डी ग्राफ जनरेटर के बारे में बात करें तो वान-डी ग्राफ जनरेटर का कार्य सिद्धांत दो तथ्यों पर आधारित है। यहाँ पर दोनों तथ्य आपके सामने लिखे हैं। पहला तथ्य है कि किसी गोलीय चालक की विद्युत धारिता, चूंकि हम जानते हैं सी बराबर होती है four pi epsilon naught R, मतलब जो धारिता होती है संधारित्र की वो समानुपाती होती है रेडियस के त्रिज्या के। आर क्या है यहाँ पर, त्रिज्या है, ठीक है। आर क्या है बेटा, त्रिज्या है, अर्थात त्रिज्या जितनी ज्यादा होगी उतनी ज्यादा क्या होगी बेटा, धारिता होगी। गोलीय संधारित्र की बात कर रहे हैं, ठीक है, गोलीय चालक की बात कर रहे हैं। तो स्पष्ट है कि चालक की धारिता अधिक होने के लिए चालक की त्रिज्या आर जो है वो अधिक होनी चाहिए। जितना बड़ा आप गोला लेंगे उतना ज्यादा उस पर आवेश दिया जा सकता है और उसकी धारिता उतनी ज्यादा होगी। वान-डी ग्राफ जनरेटर की दूसरी अगर मैं कार्यविधि की बात करें तो नुकीले भागों की क्रिया पर आधारित है, एक सिद्धांत है इसका। नुकीले भाग पर हम यहाँ पर देखेंगे, अभी जो आपको स्ट्रक्चर दिखाऊंगा इसका, इसका चित्र दिखाऊंगा, उसमें आप देखेंगे नुकीले भाग का बहुत बड़ा योगदान है इस पूरे प्रोसेस में। तो आधारित है नुकीले सिरे पर आवेश का पृष्ठ घनत्व अधिक होने से धन आवेशित विद्युत पवन उत्पादन हो जाती है। तो एक तरह का स्पार्क जो है जनरेट हो जाता है, आप बोल सकते हैं आवेशों की एक पवन बोल रहे हैं यहाँ पर, आवेशों की हवा एक तरह की हो जाती है। मतलब कुल मिला के कि जैसे मैं बात करूं कि ये जैसे पेन है, पेन अगर मैं इसको आवेश देता हूँ, मान लो ये चालक होता ना, इसको मैं अगर आवेश दूंगा तो सबसे ज़्यादा आवेश इसके कहाँ पाए जाएंगे, इस नुकीले पार्ट पर। आवेश सब जगह फैल जाएंगे। अगर ये चालक होता, मान लो लोहे की पेन है और इसकी नोक होती है आगे, है ना, नोक है, तो सबसे ज़्यादा आवेश कहाँ दिखेंगे, नोक पर। और यहाँ पर आवेशों का क्षरण होता है। क्षरण मतलब कि आवेश यहाँ से लीक करते हैं, नुकीले पॉइंट से आवेश लीक करेंगे, तो इसी को कहते हैं आवेशित जो है आवेशों की पवन चलना, आवेशित पवन उत्पन्न होना, ठीक है। आवेशित विद्युत आवेश का एक पवन उत्पन्न हो जाता है, जिसको हम कह सकते हैं एयर में डिस्चार्ज होता है, चार्ज जो है, ठीक है, ओके। और देखते हैं किस प्रकार से। तो वान-डी ग्राफ जनरेटर है हमारे पास, ये आप देख सकते हैं एनसीईआरटी का चित्र है, ठीक है। एनसीईआरटी खोल के देखेंगे, सेकंड चैप्टर के अंदर मिल जाएगा। बहुत सिंपल सा चित्र है। यहाँ पर देखेंगे एक बड़ा सा गोलीय चालक है, ठीक है, गोलीय है, ठीक है, वृत्ताकार नहीं, गोला है एक बड़ा सा, और यहाँ पर एक पट्टी लगी, घिरने लगी है, यहाँ पे एक घिरने लगी है जिस पर एक विद्युत रोधी पट्टा चल रहा होता है। विद्युत रोधी पट्टा ज़्यादातर चमड़े का लिया जाता है, ठीक है, चमड़े का या प्लास्टिक कुछ इस प्रकार के। तो एक पट्टा है जो इस पर चल रहा है, ये मोटर होती है, ये पट्टे को घुमाती रहती है और ये पट्टा इस पर चलता रहता है। क्लियर? होता क्या है कि यहाँ पर ब्रुश लगा है, ब्रुश मतलब कंघी बोल सकते हैं आप, इस प्रकार से या तो इसको नुकीला ऐसे दिखाया जा सकता है, बनाया जा सकता है, या फिर इसको ऐसे दिखाया जा सकता है कि नुकीला बना है, या बहुत सारे बुक में ये ऐसे ऐसे भी बना होता है, कई सारे नोक बना दिए जाते हैं, तो हर एक नोक से आवेश का क्षरण हो सकता है, इसलिए इसको नुकीला ऐसे भी बना दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये कंघी, हिंदी में इसको कंघी बोलते हैं, ब्रुश को, स्रोत से आवेश प्राप्त करता है। तो यहाँ से आवेश देते हैं, इसको आवेश देते रहते हैं, आवेश देते हैं आपसे, ये आवेश इस नुकीले पार्ट से, इस नुकीले पार्ट से आवेश का क्षरण होता है जो कि पट्टे पर चला जाता है। अब पट्टे पर जो आवेश गया, क्योंकि आवेश धनात्मक हम दे रहे हैं, तो आप पट्टे पे आवेश जो जाएगा वो भी धनात्मक रहेगा, ये विद्युत रोधी है। अब आवेश विद्युत रोधी पदार्थ पे हम जहां रख देते हैं वहीं रखा रहता है, बिल्कुल। तो जहां पर आवेश चला गया पट्टे पर वहीं रहेगा, क्योंकि एकदम पास में रखते हैं पट्टे के एकदम पास, मतलब समझिए कि एकदम पास से गुजर रहा है, बहुत कम गैप दिख रहा है, बहुत हल्का मामूली सा गैप है, तो वह आवेश जो है लगातार इस नुकीले पार्ट से निकल करके इस पट्टे पे जा रहा होता है और ये पट्टा चल रहा होता है, तो ये आवेश को लेकर ये पट्टा कहाँ जाता है, ऊपर। यहाँ पर आप देखेंगे एक गोला है, गोले के अंदर एक कंघी इसी प्रकार की फिर लगी होती है, कुछ इसी प्रकार की या इस प्रकार की या इस प्रकार की, ठीक है, नुकीले पार्ट की। तो एक नुकीला पार्ट फिर लगा होता है, फिर वैसे ही लगा होता है एकदम पास में। अब क्योंकि ये चालक है, ध्यान से सुनना, ये धनात्मक आवेश गया, धनात्मक आवेश के कारण ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, ये जो ये जो कंघी है, अब क्योंकि ये ये आवेश है और ये क्या है, चालक है, तो इसके कारण यहाँ पर प्रेरण होगा, ऋणात्मक आवेश आएगा। अरे आएगा कि नहीं, बिल्कुल आएगा, ठीक है। हालांकि इसकी वर्किंग हम बाद में बता देते हैं, फिलहाल ये कंघी है, ये रिसीव करने का काम करेगी और जो भी आवेश आएगा इसके इसके ऊपर फैलता चला जाएगा। और इसका कंपेरिजन हम करते हैं भू संपर्कित तार अर्थात भूमि से करते हैं।
क्योंकि हम जानते हैं पृथ्वी का जो विभव होता है वो जीरो होता है, तो जीरो वोल्टेज के सापेक्ष इसका वोल्टेज बढ़ता जाता है, इस पर आवेश देते रहते हैं, ये आवेश यहाँ एकत्रित करते रहते हैं और यहाँ से ये फिर से उदासीन होता है पट्टा, यहाँ से पट्टा फिर चला आता है नीचे, फिर से यहाँ पर आवेश इसको मिलता है, फिर ये ऊपर जाता है, फिर आवेश दे देता है इसको, फिर आगे उदासीन हो जाता है, इस तरह से चलता रहता है, ठीक है, ऐसा समझिए हमें। तो धात्विक ब्रुश है, घिरनी है, विद्युत रोधी पट्टा जो आवेश लाता है और प्रदान करता है, साफ साफ लिखा है विद्युत रोधी स्तंभ। विद्युत रोधी स्तंभ मतलब कि अगर अगर मैं इसको धना लोहे का बना दूं या किसी भी धातु का बना दूंगा तो क्या होगा, आवेश का प्रेरण हो जाएगा। तो इसलिए हम इसको प्लास्टिक या रबर या इस तरह की चीज़ों से बनाते हैं, विद्युत रोधी स्तंभ बनाते हैं, कंक्रीट से भी बना सकते हैं आप, ठीक है। और ये मोटर रहती है जो पट्टे को चलाती है। अब आगे अगर बात करें तो वान-डी ग्राफ जनरेटर की संरचना चित्र में प्रदर्शित की गई है जो कि दिखा है। इसमें एस एक धात्विक गोला, अब आप एस वगैरह कहाँ देखेंगे तो एस ये धात्विक गोला है, इसको दूसरे चित्र में जहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है वो वाला चित्र में यहाँ पर लगा दिया। यहाँ पर मोटर है, देख सकते हैं चल रही है, घिरनी पी वन पी टू दे रहा है, यह कंघा है, कंघी जिसको आप बोल सकते हैं, कंघा टू है, और रबर की बेल्ट चल रही है, रबर या फिर किसकी बेल्ट हो सकती है बेटा, चमड़े वगैरह की हो सकती है, ठीक है। ये गोला है, उस पर धनात्मक आवेश जा रहा है, एक मोटर यहाँ से यहाँ पर आवेश दिया जा रहा है लगातार। ये देखो ऐसी कंघी बनी है, ठीक। अच्छा तो है, और इसमें एक धात्विक गोला है, लगभग पाँच मीटर का व्यास ले लेते हैं, व्यास मतलब डायमीटर, ठीक है, रेडियस कितनी हो जाएगी, ढाई मीटर की। यह धात्विक गोला दो पंद्रह मीटर के ऊंचे विद्युत रोधी स्तंभों पर पीपी पर खड़ा है। पीपी आप देख सकते हैं यहाँ पर विद्युत रोधी स्तंभ है, यहाँ पर पीपी या एबी आप बोल सकते हैं, एबी पर खड़ा है। यहाँ पीपी लिख दिया, मुझे लगता है एबी होना चाहिए, इसको हम एबी बोल देते हैं, जो चित्र मैंने बना रखा है, ले रखा है, वो एबी है, ठीक है। पी वन और पी टू दो घिरनियाँ हैं जिसमें से होकर विद्युत रोधी पदार्थ रबर का एक बेल्ट गुजरता है। निचली घिरनी पी वन को एक अन्य मशीन द्वारा घुमाया जाता है, आप देख सकते हैं वहाँ घुमाया जाता है उसको, ठीक है। और इससे बेल्ट ऊर्ध्वाधर दिशा में चलता है, चलते रहता है। सी वन और सी टू धातु की दो कंघियाँ होती हैं। सी वन की सी वन को फुहार कंघी देते हैं, कहते हैं स्प्रे, क्योंकि वहाँ से आवेश को वो देती है पट्टे पर, ठीक है, तो फुहार कंघी बोलते हैं, स्प्रे कॉम्ब। और सी टू को हम संग्राहक कंघी बोलते हैं, जो इकट्ठा करती है, ठीक है, जो कलेक्ट करती है, तो कलेक्टर कॉम्ब बोलते हैं। कंघी सी वन को उच्च वोल्ट वाली बैटरी के धन सिरे से तथा कंघी सी टू को गोले एस से जोड़ दिया जाता है। आप देख सकते हैं कंघी सी टू को ये गोले से जोड़ रखा है अंदर की तरफ, ठीक है, और ये चालक कंघियाँ होती हैं, याद रखें। गोले एस से आवेश का क्षरण रोकने के लिए पूरे जनित्र को एक लोहे के टैंक में बंद कर देते हैं ताकि आवेश बाहर ना जा सके, क्योंकि अगर आवेश बाहर चला गया तो फिर हमारा नुकसान हो गया ना, फिर करने का मतलब नहीं निकलेगा। अगर आवेश ही बाहर निकल जा रहा है या क्षरण हो रहा है आवेश का, जितना आवेश हम दे रहे हैं वो कहीं अगर नष्ट हो रहा है या वायु में जा रहा है या किसी और चीज़ में चला जा रहा है तो दिक्कत हो जाएगी। तो उसको हम एक लोहे के उसमें कैद कर देते हैं, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया कार्यविधि किस प्रकार से करता है। इसके उपयोग की अगर मैं बात करूं तो इस उपयोग में देखेंगे वान-डी ग्राफ जनित्र की सहायता से अति उच्च विभव उत्पन्न किया जा सकता है, जैसे कि पहले ही हमें पता ही है, इसी इसी वजह से इसको बनाया जाता है। इसी कारण इसका उपयोग अति उच्च विभव उत्पन्न करने में किया जाता है, हाई वोल्टेज, ठीक है, डेवलप करने के लिए किया जाता है। वान-डी ग्राफ जनित्र का उपयोग धन आवेश को अति उच्च वेग तक त्वरित करने में भी किया जा सकता है या किया जाता है। मतलब धनात्मक आवेश का आ, अगर हमें गतिज ऊर्जा बढ़ानी है या उसको ज़्यादा गतिमान, मतलब गतिज ऊर्जा या ज़्यादा ऊर्जावान करना है तो अति उच्च वेग पे कर दिया, मतलब वेग बढ़ा दिया तो आप गतिज ऊर्जा बढ़ा सकते हैं, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी इक्वल्स टू आप जानते हैं हाफ एम वी स्क्वायर। तो अगर आपको गतिज ऊर्जा बढ़ानी है तो आप वेग बढ़ा दीजिए या चाल बढ़ा दीजिए, अपने आप गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी, ठीक है। इसका उपयोग आवेशित कणों को त्वरित करके उन कणों की ऊर्जा में वृद्धि करने में किया जाता है। सेम चीज़ वही लिखा है, दूसरा और तीसरा पॉइंट में ज़्यादा कुछ अंतर है नहीं, दोनों सेम है। तो ये तो हो गई इसके उपयोग। इसके कुछ दोष भी हैं। दोष ये है कि ये आकार में इतना बड़ा होता है, ये घर के बराबर लगभग दो, अब देखिए पंद्रह मीटर यहाँ पर अभी लिखा था ना, अभी दिखाया था आपको, हाँ दो घिरने होते, पंद्रह मीटर ऊंचे विद्युत स्तंभ पर खड़ा होता है ये, ठीक है। अच्छा, कार्यविधि तो आपको दिखा दिया ना, सी वन सी टू कैसे हो रहा है, कार्यविधि शायद नहीं बताया मैंने। तो होता यह है कि सी वन कंघी को आवेश दिया जाता है, सी वन कंघी पर आवेश जो आता है उसका पृष्ठ घन पृष्ठ घनत्व अधिक होने के कारण धनावेश युक्त विद्युत पवन चलने लगती है, और जिससे बेल्ट के सामने वाले भाग जो है धनावेशित होकर ऊपर की ओर जाता है, कुछ इस प्रकार से ऊपर की ओर जाता है। और उसके बाद जब यह भाग संग्राहक कंघी सी टू के सामने जाता है तो कंघी के सिरों पर ऋण आवेश तथा गोले के बाह्य पृष्ठ पर धनावेश उत्पन्न हो जाता है। तो आप अपने आप देखेंगे ये चालक है क्योंकि, तो यहाँ पर धनात्मक की वजह से यहाँ पर प्रेरणा द्वारा ऋणात्मक आवेश आया, यहाँ ऋणात्मक आया तो ऊपर की तरफ अपने आप धनात्मक आ जाएगा। ये नियम हम जानते हैं सिंपल सा, ठीक है। अच्छा, हो जाता है इस प्रकार से, उस पर धनावेश एकत्रित होता रहता है बार बार, और इस तरह से घूमती रहती है पट्टी पट्टी घूमती रहती है, काम होता रहता है, काम होगा, ठीक है। तो ये छोटा सा था, इसमें कुछ था नहीं इतना कि आपको इतना जानना होता है। हाँ, ट्वेल्थ लेवल पर अगर बात करें तो बारहवीं के लेवल पर ये आपसे थोड़ा पूछा जाता है। बहुत सारे बोर्ड से ये सिलेबस से हटा हट भी गया था, लेकिन अभी क्योंकि कोविड जा चुका है तो मुझे लगता है कि फिर से शायद इस बार जो नया सिलेबस आएगा उसमें हो सकता है कि सारा सिलेबस थे, थर्टी परसेंट सिलेबस जो अभी तक हटा हुआ था, शायद चांस है कि इस बार पूरा का पूरा सिलेबस आपके एग्जाम में पूछा जाए, जो भी आपका बोर्ड हो। तो देखते हैं, फिलहाल जब भी सिलेबस की अपडेट आएगी आपको ज़रूर बताऊंगा मैं, आपके सामने ज़रूर आऊँगा और आपकी जो, जो भी चीज़ें होंगी वो आप डिस्कस करेंगे हम। फिलहाल ऐसी कोई न्यूज़ है नहीं, और ये चीज़ आप जो पूछे थे वान-डी ग्राफ जनरेटर, इसके बारे में मुझे लगता है कि बताना चाहिए था, तो मैं आके आपके सामने। और ये वीडियो कैसे लगी आपको, इस तरह की अगर किसी और चीज़ पर आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना कि कौन से टॉपिक पर आपको, एक छोटे से टॉपिक पर एक जैसे ट्रांसफार्मर हो गया, ठीक है, ये हो गया, वैसे अलग अलग कुछ कुछ जो है मशीन्स है जिस पर हम जो हम पढ़ते हैं ट्वेल्थ के अंदर। अगर आपको पढ़ना है, जानना है तो let me know, मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए पढ़ते रहो और बढ़ते रहो। Bye bye, take care.